Hello guys, welcome back to my channel और आज की वीडियो में हम करेंगे लूप्स के बारे में इन सी प्रोग्रामिग तो आज का चैप्टर फाइव होने वाला है हमारा लूप्स के बारे में जिसमें फॉर लूप, वाई लूप और डू वाई लूप हम कवर कर रहे होंगे तो चलो शुरू करते हैं उसे फिले हम बात करते हैं फॉर लूप की पर एक्जामपल लगा लो तुम्हें 1-10 अगर कुछ भी प्रिंट करना तो तुम यह पूर नहीं लिखोगे प्रिंट एफ वन प्रिंट एफ 2-3-4 and so on till 10 अना इसके लिए हम लूप कर सकते हैं तो वटालूप लूप सार्यूप रिपीट असेट ऑफ स्टेट्मेंट्स ओके अब फॉरूप के तहां फॉरूप इस रेंज बेस्ट भी डिफाइन दर रेंज ओंड लूप तो हम क्या करते हैं दर फॉरूप हमारे के रेंज बेस्ट है हम उसको एक तरीके से बता देते हैं कि भाई इस पॉइंट तक तेरे को रन करना है और जो क्या रन करना है वो हम कोड देते हैं जैसे कि आपके देख सकते हैं तो पले वैरियेबल देते हैं फिर एक कंडिशन द तो आपको समझ आ गया होगा कि कैसे करता है चीजें काम तो आप मैक्सम चीजें खुद ट्राइ कर लिया करो तो हम बात करते है फॉर लूप की ठीक है तो सब्सक्राइब करते है नॉर्मल एक मैंने फॉर इंट आइए इकुल टू जीरो बनाया कि मेरा इंटीजर आए जोना चाहिए और कहां तक चलना चाहिए जब तक आई इस लेस तेन टेन ठीक है और उसका क्यों अच्छी इंक्रीम की क्या और की क्या हो रहे है और हमारा पर बैक सब्सक्राइब करते हैं तो ज्यादा बढ़िया रहे हैं तो आप देख सकते कि हमारे 013456789 तक और तो यहां पर आक्च्छ प्लस कर रहा है तो यहां पर इसने यह चीज करिए प्रिंट आई तो सबसे पहले हमारा आई 0 था यहां पर इसकी वैल्यू जीरो थी यहां पर धिया जाए आप इसको एसे लिकलो आए जालिऊ और यहां पर हमें एक अच्छी तरह से मिल ज़ेगा कि एक वैल्यू मारी कैसे ब यह देखता है कि 1 is also less than 10 तो यह वाला चल जाता है यह कब तक चलता है 9 तक क्योंकि 9 वाला प्रिंट करेशन है और उपर जाता है 10 के साथ तो यह पर देखते हैं 10 is not less than 10 because it is equal to 10 therefore it will not execute the next statement so we can use the equal to like less than equal to so it will run अब अगर हम इसको ऐसे रन करते हैं तो यह देख सकते हो आप 0 से लेकर 10 तक चला तो ऐसे आप इसको आप चेंज कर लो मुझे बंद तक चाहिए तो आप बंद से लेकर 10 तक ऐसे प्रिंट कर सकते हो तो आपको एक बेसिक आईए और कि मंदू 3 पर फ्रिंट कर सकत इट विल रिपीट असेट ओफ और कोड तो तो अब इसमें क्या हो रहा है वाइलूप एक कंडिशन बेस लूप है जिसमें में कंडिशन दे देंगे और जब तक कंडिशन ट्रू होगी तब तक वो चलता रहेगा लूप मतलब जो भी उसके अदर कोड़ोंगा वो चलता र सब्सक्राइब करेंगा और यह वेलूप करने के लिए प्रिंट बाद के पारेगा आई के लिए प्लस प्लस हो जीगी तो आपको समझा है मिलाब आक्च्छल में कैसे हो रही है आपके कि अब मैं यहाँ पर भी ऐसी कर लित हूं आए वैल्यू और यहां पर चलो उस नहीं पिछला थोड़ा सेम सामसा होजेगा तो इसको रंग करके देखें तो हमारा यहां पर देख सकते हो कि यहां पर में कंडीशन देनी होती है तो मान लो कि मैं यह आई प्लस-प्लस ही ना करता तो आपके साथ से क्या हो ना चाहिए तो आप एक सिंद के लिए सोचो और उसके ब देखर मलब यह चले जा रहा है आपकर आप यहां पर देखो यह बिल्कूल लगाता है चल रहा है बिना रूपे क्योंकि यहां पर मैंक बंद कर जाता है तो बहुत मैमरी खा लेगा तो यहां पर क्या हो रहा है आई इक्वल तो यहां पर यहां पर यह वैल्यू हमेशा के तो यहां पर हमारा ज़रूरी है कि हम इंक्रीमेंट करें तो इक काम को फटाफट वीडियो पॉस करो और इसी प्रोग्राम को फिर से लिखो वाइल लूप के अंदर पर उसमें आपको क्या करना है 10 से लेकर वन तक प्रिंट करना है मतलब रिवर्स जाना तो इसको पॉस करो तो मुझे लगता है आपने ट्राय करके देख लिया होगा तो बहुत असान फाम इसमें उल्टा कर देंगे कि आए की स्टार्टिंग विल्यू 10 होईगी और आए कब तक चलेगा जब तक वो ग्रेटर देन जीरो हो ठीक है या जब तक हमाने क्योंकि मैंने बन तक बोला था तो हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं वाइल इस ग्रेटर दन उकल टो वन आई की वैल्यू यह माइनस माइनस कर देगा तो रन करके देखते हैं हमारा और आप देख सकतो 10 से लेकर बन तक हमारा प्रिंट हो तो यह तो हमारा वाइल लूप जो कि बिलकुल असान है वह नेक्स्ट नेक्स तो और भी अशना है अगर आपको लूप समझा जोगा है तो नेक्स्ट आमाना दूवाईल यूप इस प्रस्ट एक्जिक्टूट्ट देन चेक्स्ट है कंडिशन वहराँस इन दवाइल्ब इट फिर्स चेक्स दकनेशन थेजक्शन तो सब पहले वाइलूप में आपने देखा यह से पर कंडीशन कर रहा है उसके बाद ही रन कर तो मान लो मैं एक सब्सक्राइब कर देते हैं हम जीरो ठीक है तो अब यहां पर आपके साब से क्या होगा यहां पर आप इसने करा आई इस ग्रेटर दन इक्वल टू टू ठीक है बट जीरो इस नौट से ऐग्जीट यहां पर यही चीज दो वाइल रूप में होती हम क्या करते है डू वाइल के अंदर सबसे पहले क्या होता है कि से कर्दीशन तो सबसे और कोड execute होगा हमारा यहां पर ठीक है जो हम कोड़ यहां पर दे रहे होंगे वह कोड़ सबस्पर execute होगा उसका जाएगा यह condition देखे कि भाहिस सब condition क्या है और अगर वह condition true है तो फिर से वापिस वो पर से कॉमा आए यहां पर करेंगे वाइल आए इस लेस टेन इकोल टू टैन और यहां सेमिकॉल अब हमारा रह गया आई को डिफाइन करना आई अमारा बन ठीक है तो अब आपको समझा गया कि मतलब कैसे हो रहे हैं मैं सको रन अगर करता हूं तो यहां पर हमारा आए की वेल्य सबसे पहले वन से स्टाट वहीं और टैन तक प्रिंट नहीं होगी कि हमने आए प्लस प्लस लिखा ही नहीं है तो अगर हम यहां पर लिखेंगे आए प्लस प्लस उसके बाद यह हमारा इसकी वैलियू इंक्रिमेंट उतर एक है जब से देखे हो कि 111 ही प्रि दो इस नौट ग्रेटर दन इकोल टुट तो वन इस नौट ग्रेटर धन इकोल टुटैंट जो कि वाल स्ट्टेट्टिमेंट तो क्या चलेगा इए अब रण कर देखे लिए हैं यहाँ पर ही एक बार जला क्योंकि यहां पर यह एक बार चलेगा उसके बाद कंडिशन चेक व समझ आगया होगा और अब इसका एक्सरसाइज आप कर सकते जो मैंने आपे लिखा है नॉर्मल सी है तो जैसे कि मैं एक पहली वाली करके दिखा देता हूं तो आप समझ आओगे कैसे हम लूप का को म单 on card एर सकते हैं तो जैसे कि आज 스ğ серь हमारा राइट फ्रग्रम को प्रिंट करेंगे टेंगे तो हम असकी टेबल प्रिंट करेंगे दो ने हमारा रैट प्रोग्रवम्त्थ प्रिंट टेबल अफ नमबर सबसे पहले ले लेंगे तो उसकी टेबल प्रिंट करें के टन संब तक तो यहां पर हम ले लेंगे एंट्र this नमबर उसको हम स्काइण ड》 तो छ्राइब n के address पे store कर देंगे अब हम क्या करेंगे for int i equal to 1 से i less than equal to 10 तक चलाएंगे और i के वेले plus करते जाएंगे ठीक है और यहां पर हम क्या करेंगे printf करेंगे %d multiplied by %d equal to %d तो यहां पर जैसे हमारे table का format होते है कि पहले हमारा जो number है n और हमारा i के साथ multiply हो रहा होगा comma n into i उसका result क्या है ठीक है तो एक बहुत normal सी चीज़ है जो की समझ आ रही होगी रूंस को रन करके देखते हैं टेजर नमबर मैं टू की या 5 की टेबल अगर प्रिंट करना चाहूं को यह आ रहा है बट यहां पर हमें चेंज करकर करके देखो की उल्टी टेबल प्रिंट कर दो तो इससे समझ सकते हो कि रहा है राइट प्रोग्राम टो तो यह मारा पहला कुशन हो गया टाफट आफट दूसरा देख लेते हैं दूसरा हमारा क्या है तो हम सबस्पहले वही एक ले लेंगे एंग और फिर हम क्या करेंगे उस से मांग लेकि प्रिंट एंटर दा एंग उसके बाद हम स्कैन पर संडी इसको एंपे श्टोर करेंग अब हम क्या करेंगे यहां पर हमें आई तक का सम प्रेंट लेना तो हम वन से स्टार्ट करेंगे और एंट तक जाएंगे और आई प्लस प्लस करेंगे बट यहां क्या कर रहेंगे सम नाम को उपर हम वेरियेबल बनाएंगे एक इंट सम इकोल टू जीरो के स्टार्टिंग म तो यहां पे इसके वेली वन रहीगी तो एसे करते करते ही हमारा पूरा हो जएका उसके हम करेंगे सम और यहां पर हम सम प्रिंट करवा देंगे नॉर्मली इसको रन करके देखते हैं तो यह था आज की वीडियो के लिए आपको लूप सचसरी समझ आ गए होंगे और लाइक और सब्सक्राइब कर दो वीडियो को जाके और नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टेए ट्यूंट